तीन सिलेंडर के साथ लॉन्च होने वाली है Brezza, ऐसा आपने कई बार सुन लिया होगा कहीं ना कहीं पर। लेकिन भाई जो Brezza है क्या वो लॉन्च होगी या फिर नहीं होगी, ऐसा लोग क्यों कह रहे हैं? तो भाई आज आपको हम बताने वाले हैं कि Brezza तीन सिलेंडर के साथ क्यों लॉन्च होने वाली है और ऐसा लोग क्यों कह रहे हैं। तो भाई अभी से कर दो वीडियो पे एक प्यारा सा कमेंट, जो कि भाई आप बताना कि आपकी क्या राय है कि अगर Brezza में तीन सिलेंडर इंजन आएगा वो सेल फिगर लाएगी या फिर नहीं लाएगी, वो आप बताना कमेंट बॉक्स में। तो बात करते हैं वजह कि इसमें तीन सिलेंडर क्यों आएगा। तो जैसा कि आपको पता है भाई, जो नई वाली स्विफ्ट आई है फेसलिफ्ट, उसमें आपको मिल जाता है तीन सिलेंडर का इंजन। और भाई जो है ना, अब लोगों को कंफर्म होता जा रहा है कि मारुति कंपनी लॉन्च करेगी Brezza में तीन सिलेंडर, और भाई ऐसा मुझे भी लगता है। लेकिन स्विफ्ट का जो सेल फिगर निकल के आ रही है ना, डाउनफॉल देख के शायद ही कंपनी Brezza में तीन सिलेंडर का इंजन लॉन्च करे, क्योंकि भाई स्विफ्ट की सेल एक टाइम पे बहुत अच्छी थी भाई, लुक्स कंपनी ने उतने खास अपडेट नहीं किए और इंजन को भी डाउनग्रेड कर दिया। डेफिनेटली सेल फिगर तो डाउन जानी ही थी, लेकिन अगर भाई कंपनी ने Brezza में तीन सिलेंडर का इंजन दे दिया ना, तो ये ख़त्म हो जाएगी मार्केट से। तब जो भाई आपको भाई पावर ड्रॉप भी मिलेगा और भाई इसमें आपको माइलेज वगैरह भी ठीक ठाक मिल जाएगा, लेकिन अब भाई परफॉर्मेंस कम मिलेगी। तो भाई इसका जो इंजन है वो आपको मिलेगा चौदह सौ बासठ सीसी का, लेकिन भाई अभी तक सिलेंडर वगैरह डिसाइड नहीं हुआ है। लेकिन भाई अगर इसमें आया तीन सिलेंडर तो ये गाड़ी आपको लगभग 94 एचपी का पावर देगी और जो टॉर्क होगा वो आपको लगभग 128 एनएम के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। माइलेज जो है भाई वो आपको दो तीन का ज़्यादा मिलेगा, लेकिन जो स्पीड है वो आपको दस पंद्रह की कम देखने को मिलेगी। वो भाई भाई आपको मिल जाएगी, स्पीड तो ठीक ही है जो है। बाकी भाई ये गाड़ी आपको पेट्रोल और सीएनजी दो ऑप्शन के साथ मिल जाएगी। अगर बात की जाए भाई आएगा या फिर नहीं, तो भाई फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है, आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। बात करते हैं गाड़ी के लुक्स, तो भाई जो Brezza के लुक्स हैं ये अभी भी बहुत अच्छे हैं। जो नया वेरिएंट आएगा उम्मीद करते हैं वो भी काफ़ी अच्छा आएगा। भाई इसमें जो है ना आपको मिलेंगे अब कनेक्टेड डीआरएल, जी हाँ, जो कि आजकल ट्रेंड में चल रहे हैं। लाइट्स आपको मिल जाएंगे एलईडी के, जो कि रखे जाएंगे प्रोजेक्टर के। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिलेगा नया ग्रिल, जो कि आपको ब्लैक पियानो फिनिश के साथ देखने को मिल जाएगा। आपको भाई आगे मिलेगा Suzuki का थ्री डी में लोगो, जो कि अब आपको मिलेगा मैट फिनिश में। और भाई Brezza आपको डुअल टोन के साथ आपको भाई मिलेगी मस्टर्ड कलर ऑप्शन के साथ। साथ ही भाई कंपनी इसमें आपको ऑप्शन देगी जेट ब्लैक का भी। और जो भाई गाड़ी का छत है वहाँ पे आपको अब और भी बड़ी सनरूफ देखने को मिल जाएगी।
बाकी जो भाई इसके डिज़ाइन है अलॉय व्हील्स के, वो आपको मिलेंगे नए साइज़ के, मतलब भाई आपको मिलेंगे नए डिज़ाइन के। जो प्रोफाइल है वो आपको सेम मिलेगी 215 और 60 आर सोलह के भाई ये सब कुछ आपको सेम मिलेगा। और हाँ भाई Brezza में आपको मिलेगा फ्रंट में डिस्क और पीछे भी अब आपको मिलेगा डिस्क का ऑप्शन। आगे आपको मिल जाएगी वेंटिलेटेड डिस्क और पीछे आपको मिलने वाली है सॉलिड डिस्क। बाकी भाई गाड़ी में आपको rear view camera, rear defogger, rear washer wiper वगैरह देखने को मिल जाएगा। साथ ही भाई इसका जो टेल लाइट है वो आपको कनेक्टेड टेल लैम्प के साथ देखने को मिलने वाला है। बाकी जो इसका इंटीरियर है भाई इसमें आपको नई एमआईडी मिल जाएंगे। साथ ही भाई गाड़ी में आपको नया मिलेगा क्लस्टर और भाई जो स्टीयरिंग है वहाँ पे आपको और भी ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के कंट्रोल्स मिलेंगे और भी ज़्यादा कंट्रोल्स मिलेंगे। बाकी भाई ये गाड़ी आपको पावर विंडो के साथ मिलेगी, पीछे आपको मिल जाएगा एसी का वेंट और वायरलेस चार्जर भाई देखने को मिल जाएगा। साथ ही भाई इसमें आपको मिलेगा हैंड रेस्ट, कप होल्डर वगैरह देखने को मिलेगा। भाई गाड़ी जो है आपको की लेस एंट्री के साथ मिलेगी। भाई इसमें आपको push start on off button भी मिलेगा। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा फ्लिप की का ऑप्शन। और इसका भाई जो प्राइस है वो लगभग बढ़ेगा चालीस हज़ार रुपये के आसपास तक का। Brezza आपको अभी मिल जाती है आठ लाख चौंतीस हज़ार रुपये से स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइस पे। और इसका भाई जो नया वेरिएंट है वो आपको नवंबर के आसपास तक का देखने को मिलेगा नया वेरिएंट। तो भाई चाहो तो वेट कर लो आने वाली नई Brezza का। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।